गुड मॉर्निंग दोस्तों, बहुत समय बाद एक नया ब्लॉग मैं अभी ला रहा हूँ और इसके पीछे का जो मेन पर्पस है, आप अगर मेरे चैनल पर विजिट करते हो तो आपको मालूम है कि जो मैंने 75 Unhard Challenge है जो मेरा खुद का बनाया हुआ था उसे मैंने कंप्लीट कर लिया है। तो वीडियो में आप बने रहना, आपके लिए जो है काफ़ी मोटिवेशनल तो नहीं बोल सकता हूँ, इससे आप एक चीज़ सीख जाओगे जो कि लाइफ में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो है आपका डिसिप्लिन। तो आप ब्लॉग में बने रहो, आगे और भी बात करेंगे। तो बेसिकली आप देख सकते हो कि ये जो रोड है ये आपका गांव का रोड है, उस साइड भी गांव का रोड है और मेरे पीछे साइड भी देख सकते हो। जितना भी मैंने अभी तक वॉक किया, रन किया, पूरा गांव में ही किया है। मुझे जो है रोड पर जाने का ज़रूरत नहीं पड़ा। हाँ, एक दो बार गया ज़रूर, बट मुझे लगा कि जो नेशनल हाईवे उस पर बहुत ज़्यादा रिस्क है। इससे आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपको जो है ना एक प्रॉपर जगह की ज़रूरत नहीं है, आप जहाँ भी हैं उस चीज़ को कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आपके मन में ये होगा कि इस चैलेंज को करने से मुझे क्या फ़ायदा हुआ है, तो ऑब्वियसली इसके बारे में वीडियो में बात करूँगा अभी। देखो, सबसे फर्स्ट जो बेनिफिट मिला है वो है physical benefit. Physical benefit में एग्जांपल के लिए जो मेरा साइड फैट था वो लगभग 40 टू 50% घट चुका है। अगर मैं पहले की आपको फ़ोटो दिखाऊं तो आप देख सकते हो कि क्लियरली साइड फैट जो है विजिबल है थ्रो the T shirt. यही सेम टी शर्ट मैंने पहना है, फ़ोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ उसमें। और अभी देख सकते हो जब मैं रिसेंट की फ़ोटो यहाँ पर लगा रहा हूँ तो उसमें देखो जो साइड फैट है वो टी शर्ट के अंदर हो चुका है। दूसरा बेनिफिट होता है दोस्तों मेंटल। अब जैसे लाइफ में हर किसी का स्ट्रेस होता है, तो दोस्तों आप जो ये physical एक्टिविटीज़ है ना 60 टू 70% घटा सकते हो, और इस चीज़ को मैंने फील किया है। तो ये दोस्तों बेनिफिट है और इस चीज़ को आप नकार नहीं सकते किसी भी सिरे से। दोस्तों इस चैलेंज से मेरा जो सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ है वो है आपका discipline. Discipline in the sense इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोग जो भी मान के चलो आपके दोस्त होंगे, उनके साथ आप कभी रनिंग का प्लान करते हो, ठीक है, एक दिन जाते हो, दो दिन जाते हो, तो कभी ऐसा दिन आता है कि आपका जो है ना सुबह उठने में लेट हो जाता है। जैसे आपको मान के चलो 6 बजे जाना है, आप 7 बजे उठ गए, तो बोलते हैं यार अब क्या करना है। अब एक दिन गैप हुआ, दो दिन गैप हुआ, और इस तरीके से आपका जो है <laughs> जो भी आपने स्ट्रिक बना के रखे रहता है वो आपका छूट जाता है। बट इस चैलेंज से मैंने क्या सीखा, discipline. Discipline in the sense कि दोस्तों जब भी मैंने चैलेंज कंप्लीट किया है तो टाइम पे मैं कभी नहीं उठाऊँ। कभी मैं 6:30 को उठ गया हूँ, कभी 7 बजे, कभी 7:30, कभी 8 और 8:30 और 9 बजे के आसपास भी उठा हूँ। बट इतना लेट होने के बावजूद भी मैंने जो है चैलेंज को नहीं छोड़ा।
जितना बजे उठता हूँ, फ्रेश हुआ, मुँह धोया और निकल गया चैलेंज कंप्लीट करने। तो इससे क्या हुआ, एक मेंटलिटी डेवलप हुआ कि हाँ डिसिप्लिन अगर रहेगा तो हम किसी भी चीज़ को अचीव कर सकते हैं। और एक जो एक्सक्यूज़ होता है माइंड में कि यार लेट हो गया, अब नहीं जाते हैं, तो ये चीज़ जो है आप बिल्कुल भूल जाओगे। आप लोग यार जिम को लेकर ना बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड रहते हो। ठीक है, मैं जिम को ख़राब नहीं बोल रहा हूँ, बट आपको अगर एक सस्टेनेबल उपाय ढूंढना है तो आप जो है इस तरीके के कुछ वर्कआउट जो कि अपने ही जगह पर जहाँ आप रह रहे हो वहाँ पर कर सकते हो। जिम में कभी कभार क्या होता है, इंस्ट्रक्टर जब तक आपको बता रहा है, ठीक है, आपको ये नहीं मालूम रहता कि आपका जो बॉडी है कितना कैपेसिटी मतलब उठा सकता है सिंपली भाषा में। और वहाँ पर क्या है, थोड़ा सा शो शो ऑफ के चक्कर में आप कभी कभार कुछ ऐसे एक्सरसाइज को कर देते हो जो कि आपके बॉडी में डैमेज लेके आ जाता है। तो अगर आप इस जो कि मैं कर रहा हूँ अभी के टाइम में, अगर आप इस चीज़ को करोगे तो आप एक चीज़ ध्यान देना, स्ट्रेंथ आपका बिल्ड होगा। मेन चीज़ होता है आपका फ्लेक्सिबिलिटी, वो भी आपका रहेगा। और साथ साथ ये एक ऐसा बोल सकते हो कि रूटीन है जो आप कहीं भी कर सकते हो। तो इससे मैं यही संदेश देना चाहता हूँ आप लोगों को कि अगर आप जिम को कंटिन्यू नहीं कर सकते हो और आपके पास उतना जो है कैपेबिलिटी नहीं है तो आप जिम को अवॉइड करो। जो है दोस्तों स्क्वाट भी कर सकते हो, इससे क्या होगा ना, आपका नी का स्ट्रेंथ और जो ग्लूट्स है उसका स्ट्रेंथ थोड़ा बढ़ेगा। सिंपली आप जितना सकते हो ना उतना ही करो।
तो आपका एक्सक्यूज़ क्या है? अगर आप अभी के टाइम में ओबेसिटी से ग्रसित हो, ठीक है, मोटापा बहुत ज़्यादा हो चुका है और आप जो है ना क्या कर रहे हो, सिर्फ खाना पीना घूमना, एक चीज़ आप मिस कर रहे हो वो है आपका वर्कआउट। अगर इस चीज़ को आपने ऐड नहीं किया ना तो बहुत जल्दी, बहुत जल्दी आपको बता रहा हूँ, आपको बेड पर जाना पड़ेगा। ये चीज़ मैं श्योर श्योरिटी के साथ बोल सकता हूँ। तो यार इस चीज़ को अवॉइड करो। आपका शरीर आपका सबसे बड़ा जो है ना वैल्यूएबल एसेट्स है, जिसके दम पर आप अपने लाइफ को बढ़ा सकते हो। तो अपने शरीर के साथ ऐसा करना बंद करो।
और दोस्तों चैलेंज कंप्लीट हो गया, इसका मतलब ये नहीं है कि आज से वर्कआउट मैंने बंद कर दिया है। मैं रेगुलरली जैसा मैं करता था वैसे ही डेली करूँगा। हाँ, बट एक चीज़ रहेगा कि रील्स वगैरह पोस्ट नहीं होगा, क्योंकि वो जब बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग रहता है। हर एक हर टेक के लिए कैमरा को मोबाइल को सेट करो, फिर उसका रात को बैठ बैठ के आपका वॉइस ओवर दो, एडिट करो, अपलोड करो, बहुत सारा मेहनत है। तो मैंने जो है डिसिप्लिन दिखाने के लिए, चैलेंज कंप्लीट करने के लिए जो है रील्स अपलोड कर रहा था, बट अब जो है कंटिन्यू मैं वर्कआउट रखूंगा, बट रील्स वगैरह नहीं डालेंगे। तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो से थोड़ा सा भी इंस्पायर होते हैं और आपको लगता है कि जो मैं बात बोल रहा हूँ वो एक्चुअल में लाइफ के लिए सही है, तो यार आज से आप अपने बॉडी के लिए वर्कआउट स्टार्ट कर दो। और मैं इसे कुछ नहीं बोलने वाला हूँ कि सब्सक्राइब कर दो, ये कर दो, वो कर दो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि अगर ये वीडियो राइट ऑडियंस तक पहुँच गया तो वो मेरे लिए सबसे बेस्ट चीज़ रहेगा। अगर आपने अपने लाइफ में मुझसे कुछ सीख कर स्टार्ट किया तो ये मेरे लिए सबसे बड़ा हो सकता है रिवार्ड है, ठीक है। तो चलो दोस्तों आज की ब्लॉग में इतना ही।
होप करता हूँ कि आज का ये ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।